Prime TV में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा और आप सभी को विजयदशमी की हार्दिक शुभकामनाएं। रुक करते खबरों की ओर। आज देश में विजयदशमी की धूम है। कोरोना गाइडलाइंस को देखकर Dussehra मनाया जा रहा है। वहीं विजयदशमी पर पीएम नरेंद्र मोदी ने देशवासियों को बधाई दी। उन्होंने लिखा, विजयदशमी के पावन अवसर पर आप सभी को अनंत शुभकामनाएं। Dussehra का दिन हिंदुओं के लिए सबसे पवित्र दिनों में से एक माना जाता है। हर साल इस पर्व अश्विन मास की शुक्ल पक्ष की दशमी तिथि को मनाया जाता है। हिंदू पंचांग के अनुसार ये दिन दिवाली से ठीक 20 दिन पहले आता है। विजयदशमी को विजय दर्शा विजय को दर्शाता है, इसलिए पर्व को विजयदशमी कहते हैं। यानी कि आज विजयदशमी का त्योहार है। ये त्योहार काफी अहम होता है, विजय को दर्शाने वाला होता है, इसलिए विजयदशमी कहते हैं, क्योंकि इसकी एक अलग ही कहानी है, यानी कि पौराणिक कथा है और कई मान्यताएं भी इस दिवस से यानी कि त्योहार से जुड़ी हुई हैं। और पीएम नरेंद्र मोदी ने भी विजयदशमी की आज शुभकामनाएं दी हैं। आपको बता दें कि देश को अनंत शुभकामनाएं दी पीएम मोदी ने ट्वीट के माध्यम से। और आज Dussehra मनाया जा रहा है, जिसे विजयदशमी भी कहते हैं, यानी कि आज के दिन रावण दहन होता है और ये 20 दिन पहले मनाया जाता है दिवाली से। और आज के दिन कोरोना के गाइडलाइंस को ध्यान में रखते हुए Dussehra मनाया जाएगा। तो पूरे देश में इसकी धूम है और दिवाली की तैयारियां भी शुरू हो गई हैं। तो माना जाता है कि जब से Dussehra मनाया जाता है और तब से ही दिवाली का आगमन हो जाता है, क्योंकि जो तैयारियां होती है दिवाली की, वो चाहे साफ सफाई हो या फिर पूजा की हो, तो ये तमाम चीजें शुरू हो जाती हैं और एक नया ही रुख लेता है मौसम, मौसम भी बदलने लगता है। और अश्विन मास की शुक्ल पक्ष की दशमी तिथि को ये त्योहार मनाया जाता है, इसलिए इसे Dussehra भी कहते हैं और विजयदशमी इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये विजय का प्रतीक होता है। इसी दिन भगवान श्री राम रावण का वध कर अयोध्या लौट रहे थे, मतलब कि यहाँ से प्रस्थान किया था उन्होंने, तो इसलिए इसे विजयदशमी भी माना जाता है क्योंकि असत्य पर सत्य की विजय हुई थी, तो इसलिए विजयदशमी का त्योहार माना जाता है। कई मान्यताएं हैं और कई पौराणिक कहानियां हैं विजयदशमी से जुड़ी। आज देश इस त्योहार को मना रहा है।
रुक करते हैं अगली खबर की तरफ। देश के लिए गोला बारूद से लेकर टैंक और तोप बनाने वाली ordnance factory board of FB के कॉर्पोरेटाइजेशन के बाद राजनाथ सिंह आज यानी Dussehra के दिन ओएफबी की सात अलग अलग कंपनियों का शुभारंभ करेंगे। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह Dussehra के मौके पर शस्त्र पूजा के साथ ही इन सातों कंपनियों को लॉन्च करेंगे। ओएफबी की कुल इकतालीस फैक्ट्रियों और सत्तर हजार कर्मचारी हैं, जो अब एक बोर्ड की बजाय सात कंपनियां यानी कि डिफेंस पीएसयू से जुड़े होंगे। सभी इकतालीस फैक्ट्रियों को सात कंपनियों में बांटा जाएगा। तो इसके शुभारंभ के लिए ये शुभ दिन यानी कि विजयदशमी चुनी गई है और इस दिन शस्त्र पूजा भी होती है। जैसा कि आज आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत ने भी शस्त्र पूजा की और अब शस्त्रों को बनाने वाली फैक्ट्री को लॉन्च करने के लिए, कंपनी को लॉन्च करने के लिए राजनाथ सिंह आज का दिन चुना है। देश के लिए गोला बारूद से लेकर टैंक और तोप बनाने वाली ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड ओएफबी के कॉर्पोरेटाइजेशन के बाद राजनाथ सिंह आज के दिन ओएफबी की सात अलग-अलग कंपनियों का शुभारंभ करेंगे। तो एक नहीं, दो नहीं, सात कंपनियों का शुभारंभ हो रहा है। इससे देश को काफी फायदा होगा। पहला फायदा तो ये होगा कि सबसे विश्वसनीय हथियार और युद्ध में इस्तेमाल होने वाले टैंक हो, गोले बारूद हो, तो सभी अपने देश में निर्मित होंगे, अपनी नजरों के सामने होंगे। तो इसमें काफी विश्वास किया जा सकता है, काफी सुरक्षित होंगे और साथ ही इससे कई लोगों को रोजगार भी मिलेगा, साथ ही अर्थव्यवस्था में भी काफी मदद मिलेगी, क्योंकि जब देश की कंपनी होगी तो आयात कम होगा, निर्यात ज्यादा होगा, तो आर्थिक रूप से भी काफी सहायता मिलेगी। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह आज यानी कि Dussehra के मौके पर शस्त्र पूजा के साथ ही इन सातों कंपनियों को लॉन्च करेंगे। तो एक बड़ी सौगात मिलने वाली है इंडियन आर्मी को। ओएफबी के कुल इकतालीस फैक्ट्रियां और सत्तर हजार कर्मचारी हैं, जो अब एक बोर्ड की बजाय सात कंपनियां यानी कि डिफेंस पीएसयू से जुड़े होंगे। सभी इकतालीस फैक्ट्रियों को सात कंपनियों में बांटा जा रहा है ताकि इनका संचालन सही से हो सके और साथ ही जो भी निर्णय हो और जो भी सुविधाएं प्रदान की जाए, चाहे वो कर्मचारी हो या फिर शस्त्रों से जुड़ी हो, वो सभी में एक सामान्य रहे और साथ ही जो सुरक्षा के इंतजाम है और जो बाकी की जिम्मेदारियां हैं उस पर भी खासा ध्यान दिया जा सके। उत्तर प्रदेश में अगले साल विधानसभा चुनाव होने हैं। इससे पहले सत्ताधारी भाजपा और मुख्य विपक्षी पार्टी सपा में पोस्टर वॉर शुरू हो गया है। दरअसल भाजपा ने पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव को गुमशुदा सांसद बताया था। अब इस पर पलटवार करते हुए सपा ने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को लापता बताया है। सपा के मीडिया कंसल्टेंट आशीष यादव ने भाजपा के पोस्टर पर जवाब देते हुए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को लापता बताया। उन्होंने लिखा, मुख्यमंत्री के काम के तौर पर योगी आदित्यनाथ ने सिर्फ सपा सरकार के कामों का फीता काटा है। उन्होंने कहा, महाराजा कहां हो लापता? साढ़े चार साल से यूपी का विकास पूछ रहा है आपका पता। भाजपा की प्रदेश इकाई ने अखिलेश यादव को गुमशुदा बताते हुए फिर से हमला किया। यूपी बीजेपी के Twitter हैंडल से ट्वीट कर आजमगढ़ के सांसद के तौर पर अखिलेश को गुमशुदा बताया गया है। इसमें उनकी तस्वीर के साथ ये भी लिखा है कि ऐसे में बैठकर दिन भर ट्वीट करने का काम करने वाले अखिलेश अपने संसदीय क्षेत्र से गायब है। तो जहां संसदीय क्षेत्र से गायब बताया गया था, लापता बताया गया था अखिलेश को, तो वहीं अब इसका जवाब सपा ने दिया है और सीएम योगी आदित्यनाथ को लापता बताया है। तो पोस्टर वॉर शुरू हो गई है, जहां चुनाव में अब बहुत ही कम वक्त बचा है और इसको देखते हुए अब राजनीति तो तेज है ही, पोस्टर वॉर भी शुरू हो गया है। आपको बता दें कि इससे पहले जब लखीमपुर खीरी कांड हुआ था, हिंसा हुई थी, तो उससे पहले जब राहुल गांधी लखनऊ पहुंच रहे थे तब भी लखनऊ में कई पोस्टर देखने को मिले थे और अब एक और पोस्टर देखने को मिला है और ये सीधे तौर पर एक दूसरे पर तंज कस रहा है, निशाना साध रहा है, क्योंकि पहले अखिलेश यादव को उनके संसदीय क्षेत्र से लापता बताया गया और वहीं अब सीएम योगी आदित्यनाथ को लापता बताया गया है। तो गुमशुदा और लापता की जो ये जंग है वो बीजेपी और सपा के बीच छिड़ चुकी है, पोस्टर वॉर शुरू हो चुकी है। अब देखना यह है कि राजनीति में और क्या-क्या देखने को मिलेगा। विश्व हिंदू परिषद ने बांग्लादेश में नवरात्रि पर मंदिरों और देवी देवताओं की मूर्ति पर हमले की घटनाओं की निंदा की है और जिहादियों पर कार्रवाई की मांग की। बीएचपी ने कहा, बांग्लादेश सरकार हिंदुओं की रक्षा करे। विहिप ने विहिप के केंद्रीय महासचिव मिलिंद पराडे ने कहा कि रात के अंधेरे में चिटगांव मंडल को कोमिला क्षेत्र में षड्यंत्र पूर्वक कुरान के अपमान की बात फैलाई गई। इसके बाद हमलावरों ने कई जगह पर durga puja पंडालों पर हमला किया, मंदिरों में तोड़फोड़ की गई। हिंदू समाज इस घटना से दुखी है। ऐसी खबरें हैं कि हिंदू अल्पसंख्यकों पर क्रूर अत्याचार और उत्पीड़न का सिलसिला जारी है। मिलिंद पराडे ने कहा, मंदिरों पर हमले में दो हिंदुओं के मारे जाने की खबर है, जबकि 500 लोग जख्मी हुए हैं। बांग्लादेश में कई अन्य स्थानों पर durga puja उत्सव के दौरान दिव्य प्रतिमाओं के अपमान की घटनाएं हुई हैं। वहीं वहां की स्थिति और खराब होने की संभावना है, क्योंकि स्थानीय आतंकवादी संगठनों द्वारा इस तरह के हमले करने की कथित अपील के बाद हिंदुओं पर और हमले होने की आशंका है। तो बांग्लादेश में हिंदुओं के ऊपर यानी कि अल्पसंख्यकों के ऊपर हमला हुआ है, जिसकी घोर निंदा की जा रही है और साथ ही सुरक्षा की मांग भी की जा रही है हिंदुओं की। आपको बता दें कि विश्व हिंदू परिषद ने बांग्लादेश में नवरात्र पर मंदिरों और देवी देवताओं की मूर्ति पर हमले की घटना की निंदा की है और जिहादियों पर कार्रवाई की मांग भी की गई है। आपको बता दें कि वीएचपी ने कहा, बांग्लादेश सरकार हिंदुओं की रक्षा करे। विहिप के केंद्रीय महासचिव मिलिंद पराडे ने कहा कि रात के अंधेरे में चिटगांव मंडल के कोमला क्षेत्र में षड्यंत्र पूर्वक कुरान के अपमान की बात फैलाई गई। इसके बाद हमलावरों ने कई जगह पर दुर्गा पंडालों पर हमला किया। तो ये पूरा पहले से षड्यंत्र पूर्वक किया गया है, ये बात कही गई वीएचपी की तरफ से कि पहले कुरान के अपमान की बात फैलाई गई, जिसके बाद इस तरह के हमलों को अंजाम दिया गया है। सुरक्षा की मांग की गई है, सुरक्षा की बात उठाई गई है और साथ ही ये भी कहा गया है कि जो ये हमले हुए हैं हिंदू देवी देवताओं की मूर्तियों पर और हिंदू लोगों पर, यानी कि अल्पसंख्यकों पर, ये काफी निंदनीय, निंदनीय है। साथ ही ये भी कहा गया कि हिंदू समाज इस घटना की दुखी और घोर निंदा करता है। ऐसी खबरें हैं कि हिंदू अल्पसंख्यकों पर क्रूर अत्याचार और उत्पीड़न का सिलसिला जारी है। तो सीधे तौर पर इसे निशाने पर लिया है और इसे बड़ा मुद्दा बताते हुए अल्पसंख्यकों पर क्रूर अत्याचार और उत्पीड़न का मुद्दा उठाते हुए उन्होंने कहा कि ये अभी भी जारी है, इस पे रोक लगनी चाहिए। मिलिंद पराडे ने कहा कि मंदिरों पर हमले में दो हिंदुओं के मारे जाने की खबर है, जो कि 500 लोग जख्मी हुए हैं। बांग्लादेश में कई अन्य स्थानों पर durga puja उत्सव के दौरान दिव्य प्रतिमाओं के अपमान की घटना हुई है और स्थिति और खराब होने की संभावना भी जताई गई है। पेट्रोल डीजल की कीमतों में भारी इजाफा हुआ है। सरकारी तेल कंपनियों ने आज फिर आम आदमी को झटका दिया है। आज यानी कि Dussehra के दिन शुक्रवार को पेट्रोल डीजल की कीमतों में बढ़ोतरी की गई है। पेट्रोल और डीजल के दाम में आज पैंतीस पैंतीस पैसे प्रति लीटर की बढ़ोतरी की गई, जिसके बाद राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में पेट्रोल प्रति लीटर एक सौ पांच रुपए चौदह पैसे, वहीं डीजल तिरानवे रुपए सत्तासी पैसे प्रति लीटर हो गया है। पेट्रोल और डीजल की कीमतें इस महीने भी लगातार हर रोज बढ़ रही हैं। अक्टूबर महीने के शुरुआती 10 दिनों में ही पेट्रोल के दाम में दो रुपए अस्सी पैसे का इजाफा हुआ था, वहीं डीजल के दाम में तीन रुपए तीस पैसे की बढ़ोतरी की जा चुकी है। तो लगातार बिना रुके पेट्रोल और डीजल के दाम बढ़ रहे हैं और पेट्रोल और डीजल महंगा एक बार फिर हो गया, यानी कि Dussehra के दिन जहां सरकार कोई उपहार दे सकती थी, कोई तोहफा दे सकती थी Dussehra का, लेकिन पेट्रोल डीजल के दाम ने एक बार फिर लोगों को चौंका दिया है। महंगाई आसमान छूती हुई नजर आ रही है। जिस तरह से पेट्रोल और डीजल के बिना रुके दाम बढ़ रहे हैं, ये काफी लोगों को परेशानी में डाल रहे हैं। हालांकि अब लोग इसके आदी होते हुए भी नजर आ रहे हैं। जिस तरह से बिना रुके महंगाई बढ़ रही है, अब लोग हालातों का सामना करने के लिए मजबूर हो गए हैं और इसी में जीवन यापन करने के लिए मजबूर होते दिख रहे हैं। पेट्रोल डीजल की कीमतों में भारी इजाफा हुआ है। सरकारी तेल कंपनियों ने आज एक बार फिर आम आदमी को झटका दिया है और Dussehra के दिन भी पेट्रोल और डीजल के दाम बढ़ा दिए हैं। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। आप बने रहिए Prime TV के साथ।